Hey guys, welcome to MotorOctane. क्या हाल चाल है आपके दोस्तों? आज हम कंपेयर करने वाले हैं Hyundai Creta with the MG Astor जो न्यूली लॉन्च गाड़ी है। आज हम इन दोनों गाड़ियों के बारे में बात करेंगे ना लॉट ऑफ डिटेल आपको बताएंगे कौन सी आपको कंसिडर करनी चाहिए और किस वजह से। ये वीडियो जो है पहला वीडियो है, आपको बहुत डिटेल वीडियो हमसे आगे चल के आने वाला है इन दोनों गाड़ियों पे। तो पहले समझते हैं दोनों गाड़ियों को एक एक करके। पहले बात करते हैं Hyundai Creta की। ये गाड़ी अगर आप देखते हैं तो ओवरऑल स्टाइलिंग काफ़ी बॉक्सी लुक दिया हुआ है, बिकॉज इंडिया में लोगों को एसयूवी में बॉक्सीनेस स्टाइलिंग पसंद है और ये चीज़ Hyundai समझता है। तो इसका फ्रंट ग्रिल अगर आप देखते हैं तो काफ़ी बड़ी फ्रंट ग्रिल है इस गाड़ी को, एंड इसमें आपको डे टाइम रनिंग एलईडीज़ जो दिए हुए हैं वो हेडलैम्प को सराउंड करते हैं। हायर वेरिएंट अगर आप लेते हैं तो आपको ट्रायो बीम एलईडीज़ आते हैं एंड आपके फॉग लैम्प्स जो है इसमें येलो कलर के आ जाते हैं। ओवरऑल साइड प्रोफाइल से जब आप इसको देखते हैं तो इसको लगभग 190 mm का ग्राउंड क्लियरेंस आता है और साथ में इसको 17 इंच के व्हील्स आते हैं जो डायमंड कट एलॉय व्हील्स आते हैं इसमें। रियर से जब आप इस गाड़ी को देखते हैं यहाँ पे आप नोटिस करोगे कि इसके टेल लैम्प्स की जो स्टाइलिंग है वो सिमिलर है to the headlamp in its overall avatar, and ये एक सिमिलैरिटी दोनों में दिखाई देगी फ्रंट और रियर में कि वो रिजेंबल करते हैं कहीं ना कहीं। रियर पे आपको क्रेटा की बड़ी बैजिंग भी आ जाती है और अगर आप टर्बो पेट्रोल वर्जन लेते हैं तो उसमें आपको ब्लैक ग्रिल आता है rather than the chrome grille जो आपको डीजल वेरिएंट में आता है। जब हम एस्टर की तरफ जाते हैं यहाँ पे आप नोटिस करोगे कि इसका जो ओवरऑल स्टाइलिंग है वो ZS EV से इंस्पायर्ड है। जो इसकी फ्रंट ग्रिल है वो काफ़ी हद तक न्यू स्टाइल की दी हुई है यहाँ पे, और इसके हेडलैम्प्स में भी आपको डे टाइम रनिंग एलईडीज़ के साथ साथ प्रोजेक्टर वाइट लाइट्स भी आ जाती है। ओवरऑल इसका फ्रंट जो है काफ़ी हद तक you know it doesn't look like a very much SUV, ये ज़्यादा क्रॉसओवरिश लगती है। साइड से जब आप इसको देखते हैं तो अगेन यहाँ पे आपको वो बड़ी गाड़ी की फीलिंग नहीं आएगी अनलेस आप इसके पास में जाएंगे काफ़ी। एंड आप एक और एक चीज़ नोटिस करोगे कि इसको क्रॉसओवरिश ओवरऑल डिज़ाइन दी हुई है। 17 इंच व्हील्स इसको भी आते हैं एंड ओवरऑल जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो क्रेटा जितना ही ऑलमोस्ट रहेगा, ज़्यादा डिफरेंस दोनों गाड़ियों में नहीं रहेगा। एंड दोनों गाड़ियों की लेंथ, लंबाई भी लगभग उतनी ही है। रियर से जब आ, आप एस्टर को देखते हैं तो यहाँ पे आप नोटिस करोगे कि MG का बड़ा लोगो है सेंटर में एंड जो टेल लैम्प्स है वो काफ़ी स्लीक स्टाइलिश दिए हुए हैं एंड ओवरऑल इसकी जो स्टाइलिंग है वो काफ़ी अच्छी है।
अब दोनों गाड़ियों की अगर आप बूट स्पेस देखते हैं तो दोनों की बूट स्पेस अच्छी खासी है। पहले क्रेटा की बात करते हैं। अब क्रेटा पे हमने असली टेस्ट तो किया था, तो यहाँ पे हमारी तीन बैग्स तो आराम से बैठ गई, प्लस एक्स्ट्रा लगेज भी यहाँ बैठ जाता था बिना किसी प्रॉब्लम के। तो क्रेटा में आपके पास अच्छी खासी स्टोरेज है। अब एस्टर का हम बूट टेस्ट नहीं कर पाया, बट मैं आपको ये कह सकता हूँ इसमें जो तीन बैग्स हमारी बैठती हैं वो तो बैठ जाएंगी, प्लस एक्स्ट्रा शायद थोड़ा और सामान बैठ जाए। देख के तो लगता है कि शायद एस्टर क्रेटा से थोड़ी छोटी रहेगी in boot space, but exactly क्या डिफरेंस रहेगा इन प्रैक्टिकल यूजेबिलिटी, उसके लिए तो आपको थोड़ा समय रुकना पड़ेगा। दोनों गाड़ियों के जो स्पेयर व्हील्स है वो 16 इंच के ही आते हैं, तो यहाँ पे एक डाउन साइड आपको आ जाएगा कि आपको फुल साइज स्पेयर व्हील नहीं मिलेगा अगर आप दोनों में से किसी के टॉप एंड को खरीदेंगे। इंटीरियर्स में जाते हैं, पहले Hyundai Creta की बात करते हैं। इसमें आपको ऑल ब्लैक इंटीरियर आते हैं with red elements to it, या फिर आप अगर दूसरे वेरिएंट्स लेते हैं तो आपको ब्लैक एंड बेज का कॉम्बिनेशन यहाँ मिल जाता है। इसमें जो प्लास्टिक्स यूज़ किए गए अक्रॉस द कार डैशबोर्ड पे वो हार्ड है, या फिर डोर्स की बात कर लो यहाँ पे हार्ड मटेरियल्स ही मेजरली यूज़ किए गए हैं। इसका जो स्टीयरिंग व्हील आता है वो लेदर रैप्ड है एंड इवन जो गियर लेवर है वो भी लेदर रैप्ड दिया हुआ है इसके अंदर। क्रेटा का अगर आप इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखते हैं तो ये part digital and part analogue दिया हुआ है एंड इसमें आपको काफ़ी चीज़ें भी दिखाई जाती है। I mean it's a pretty good nice instrument cluster to use. साथ में जब आप इसका टच स्क्रीन सिस्टम देख, देखते हैं, I think it's one of the best touch screen systems जो आज मार्केट में अवेलेबल है। ओवरऑल इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, यूजेबिलिटी में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है और इसको सपोर्ट करने के लिए गाड़ी में आपको बोस के स्पीकर्स भी मिल जाते हैं। इसमें आपको एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले तो मिलता है, बट ये वायरलेस नहीं है, ये वायर के थ्रू ही चलेगा। साथ में आपको इसमें you know you get a lot of more features, जैसे एयर प्योरीफायर है उसको भी आप डायरेक्टली कंट्रोल कर सकते हो through the touch screen system itself. तो इसका टच स्क्रीन काफ़ी हाईली रेटेड है, उसकी क्वालिटी भी बहुत ज़बरदस्त है। अगर आप क्रेटा के दूसरे फीचर्स देखते हैं तो इसमें आपको आता है wireless charging, panoramic sunroof, leather upholstery, साथ में आपको वेंटिलेटेड सीट्स भी इस गाड़ी में मिल जाते हैं। अगर आप एक ऑटोमेटिक लेते हैं तो इसमें आपको मल्टीपल ड्राइविंग मोड्स भी साथ में अवेलेबल कराए गए हैं इसके अंदर। अगर आप दूसरे फीचर्स इस गाड़ी के देखते हैं तो आप ये भी नोटिस करोगे कि इसमें छः airbags, A B S plus E B D and traction control जैसे फीचर्स उपलब्ध कराए गए हैं। अब अगर आप क्रेटा की फ्रंट सीट्स की बात करते हैं, ये काफ़ी कंफर्टेबल है। अगर आप लॉन्ग ट्रिप पे जा रहे हैं तो आपको थकावट आसानी से नहीं होगी एंड ओवरऑल जो इसका कंफर्ट है बहुत अच्छा है। जब आप रियर सीट्स पे जाते हैं इस गाड़ी के, यहाँ पे तीन लोग आराम से बैठ सकते हैं बिना किसी प्रॉब्लम के। हाँ, अगर आप बहुत ज़्यादा हट्टे कटे तो शोल्डर रूम थोड़ी कम हो सकती है, बट ओवरऑल स्पेस अच्छी है। नी रूम की कमी नहीं है, हेड रूम की भी कोई कमी नहीं है गाड़ी में। So overall in terms of space गाड़ी काफ़ी कंफर्टेबल है for anyone to sit in the second row. गाड़ी की बूट स्पेस भी काफ़ी बड़ी है। So overall in terms of comfort आपको कहीं पे भी स्ट्रगल नहीं होने वाली है इन the Hyundai Creta.
अब अगर हम एस्टर की बात करते हैं तो यहाँ पे आप नोटिस करोगे कि इसके इंटीरियर्स काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम ना केवल दिखते हैं बल्कि इवन टच एंड फील भी बेटर है। इसमें आपको काफ़ी सारा सॉफ्ट टच एलिमेंट्स दे दिया गया है, चाहे आप डैशबोर्ड की बात कर लो या इवन डोर्स की बात कर लो। इसमें भी आपको लेदर अपहोल्स्ट्री मिलता है on the steering wheel and gear lever पे भी ये आ जाता है। और जो इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो कम्प्लीटली डिजिटल है। ऑफ कोर्स आपको यहाँ पे भी काफ़ी फीचर्स मिल जाते हैं एंड इसकी usability seems to be a little more better than what you get on the Hyundai Creta. Touch screen system जो इसका है वो क्रेटा जितना ही है एंड इसकी यूजेबिलिटी थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड है और रिस्पॉन्स टाइम क्रेटा का ज़्यादा बेटर है when compared to the Astor. तो ये क्लियरली एस्टर के फेवर में नहीं जा रहा है यहाँ पे। हाँ, इसमें आपको एक्स्ट्रा फीचर्स कुछ कुछ आ जाते हैं, जैसे आपको 360 कैमरा आ जाता है जो आपको फ़िलहाल क्रेटा में नहीं अवेलेबल कराया गया है। एंड उसके अलावा you know you get some extra geo features also जो आपको नहीं मिलते इन द क्रेटा. दोनों गाड़ियों में आपको कनेक्टेड कार टेक्नोलॉजी अवेलेबल कराई गई है, बल पर एस्टर में आपको थोड़े एक्स्ट्रा फीचर्स मिल जाते हैं। एस्टर में आपको एआई असिस्ट भी है जो दूसरी गाड़ियां नहीं ऑफर करती है राइट now. तो ये एक आपको sort of personalised touch feel देता है। दोनों गाड़ियों में आपको पैनोरामिक सनरूफ आ जाता है, बट आपको एस्टर में वेंटिलेटेड सीट्स का ऑप्शन नहीं दिया गया है। अगर आप फ्रंट रो सीट्स की बात कर ले एस्टर की तो ये काफ़ी वाइड है, कंफर्टेबल है और अगर आप लॉन्ग ट्रिप पे जा रहे हैं तो आपको थकावट होने के चांसेस थोड़े कम हो जाते हैं। काफ़ी कंफर्टेबल है गाड़ी on the front row. And second row में जब आप जाते हैं यहाँ पे तीन लोग, अब देखिए हमने वो टेस्ट तो कर नहीं पाए तीन लोग बैठ पाएंगे या नहीं, बट डेफिनेटली ये कह सकता हूँ कि सेकेंड रो में दो लोग तो आराम से बैठ के जा सकते हैं। तीसरा अगर बच्चा रहेगा तो शायद कंफर्टेबल रहेगा। सेकेंड रो की अगर मैं बात कर लूँ तो नी रूम और हेड रूम एस्टर का काफ़ी अच्छा है, वहाँ पे कोई कंप्लेन नहीं है at any given point of time. So overall in terms of comfort दोनों गाड़ियाँ अच्छी है, just that Creta can seat five people whereas Astor वो हमें टेस्ट करके देखना पड़ेगा। अब अगर इंजन्स की बात कर ले तो पहले बात करते हैं क्रेटा की। क्रेटा में आपको पेट्रोल और डीजल दोनों आते हैं और पेट्रोल में आपको दो इंजन ऑप्शंस आते हैं। सो ओवरऑल जो ड्राइव क्वालिटी है of petrol and diesel Creta की वो काफ़ी अच्छी है। हाँ, एक चीज़ मैं आपको ये बता दूंगा कि जो क्रेटा की 1.5 लीटर पेट्रोल इंजन है वो इतनी पावरफुल नहीं है, वेराज डीजल जो है एंड इवन जो टर्बो पेट्रोल है उनका परफॉर्मेंस ज़्यादा बेटर है अगर आप ज़्यादा परफॉर्मेंस ओरिएंटेड हैं। हाँ, अगर आपको नॉर्मल ड्राइविंग करनी है, हंड्रेड हंड्रेड ट्वेंटी पे चलाना है तो रेगुलर 1.5 लीटर पेट्रोल जो है वो सफिशेंट रहनी चाहिए। इसके लिए आपको you know you don't have to upgrade to a diesel engine और अ 1.4 टर्बो पेट्रोल, वो रेगुलर इंजन चल जाएगी। अगर आपको ज़्यादा परफॉर्मेंस चाहिए तो आप टर्बो पेट्रोल की तरफ जाइए या डीजल इंजन की तरफ जाइए, with diesel giving you much better mileage also than the petrol.
अब एस्टर में भी आपको दो पेट्रोल इंजन आते हैं, इसमें डीजल नहीं उपलब्ध कराया गया है। एक है रेगुलर 1.5 लीटर इंजन जो मैनुअल एंड सीवीटी दोनों में आता है, और अगर आपका अगेन परफॉर्मेंस ओरिएंटेड काम नहीं है, अगर आपको ज़्यादा भगाने में का शौक नहीं है, आप 100 120 पे आराम से चलाते हैं गाड़ी, even if you drive at that speed, you are not very pushy kind of a driver, तो आपके लिए 1.5 लीटर एस्टर का सफिशेंट होना चाहिए। बट अगर आपको ज़्यादा परफॉर्मेंस चाहिए तभी आपको शिफ्ट करना चाहिए towards the Astor turbo version, वरना the regular version should ideally do the job for you. अब सवाल ये उठता है आपको कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए और किस वजह से। एस्टर जो है बहुत ही ज़्यादा बेटर वैल्यू फॉर मनी बन गई है। इसमें आपको एडास टेक्नोलॉजी भी आती है जो फिलहाल आपको क्रेटा में नहीं आती है, and this makes it a good product to consider अगर आपको features vis-a-vis price tag consider करना है। एंड जो एस्टर के लोअर वेरिएंट्स आते हैं वो बहुत ही ज़बरदस्त वैल्यू फॉर मनी प्रोपोजिशन बन गए हैं कंपेयर टू क्रेटा, क्योंकि क्रेटा के लोअर वेरिएंट्स में आपको बहुत मिनिमलिस्टिक फीचर्स आते हैं अगर मैं ई और ई एक्स की बात कर लूँ। एंड एस्टर के लोअर वेरिएंट्स में आपको काफ़ी ज़्यादा फीचर्स आ जाते हैं even from the base model per se. So in terms of features Astor definitely holds a stronger hand over the Creta. And अब सवाल ये उठता है कि दोनों गाड़ियों का रीसेल कैसा रहेगा। It's a bit too early to talk about Astor, but Creta आज भी मार्केट की बेस्ट सेलिंग एसयूवी है और उसके सामने resale I don't see a issue. I देखो Astor might be able to get a good resale, but क्या वो क्रेटा जितना रीसेल ला पाएगी? एट द मोमेंट मुझे नहीं लग रहा है वो हो पाएगा। And Creta will always have the best resale. और Hyundai का जो नेटवर्क है वो उसका एक बहुत मेजर स्ट्रॉन्ग पॉइंट है। एंड साथ में आपको ये भी बता दूं कि ओवरऑल Hyundai Creta जो है एक बहुत ही ज़बरदस्त ब्रांड बन गया है इन इटसेल्फ, जो पहले कुछ साल पहले possibly a Honda City would have enjoyed. So overall एक ब्रांड जो आपको सब कुछ दे रहा है, Creta is strong there, but value for money में MG ने एक बहुत ही ज़बरदस्त गेम खेली है। एंड it seems that अगर आपको ज़्यादा बेटर वैल्यू फॉर मनी गाड़ी चाहिए आज के तारीख में एटलीस्ट इन पेट्रोल, तो एस्टर आपके लिए अच्छी चॉइस वहाँ बन सकती है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। अगर आपके पास अभी भी कोई डाउट्स है आप मेरे साथ कॉल पे जुड़ सकते हैं। मेरी टीम में विराट है, दूसरे एक्सपर्ट्स है। All you have to do is go to motoroctane dot com slash car hyphen consultancy, वहाँ पे जाके आप अपने डिटेल्स भर दीजिए और कॉल टाइम बुक कीजिए। It's as simple as that. और ऐसे और वीडियोस देखते रहना तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए to the motor octane YouTube channel. मिलेंगे कल फिर से with an all new video. Take care, bye guys.